अगर मैं आपको ये कहानी क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि जो मूवमेंट अडवाणी जी ने चालू की थी, उस मूवमेंट को, जो जिसका सेंटर अयोध्या था, उस मूवमेंट को इंडिया गठबंधन ने अयोध्या में हरा दिया है।
नमस्ते, आप सभी से अनुरोध है कि कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी से ये भी अनुरोध है कि कृपया हमारे नेशनल हिंदू नैरेटिव फंड को कंट्रीब्यूट करें और उसके लिए हमारे सब्सक्रिप्शन प्लान्स को ज्वाइन करें। ये सब्सक्रिप्शन प्लान्स ज्वाइनिंग बटन के स्थान पर हैं। वीडियो को लाइक भी करें और बाद में शेयर भी करें। राहुल गांधी आज गुजरात में थे। गुजरात में उन्होंने यह घोषणा कर दी कि उन्होंने, यानी कि इंडी अलायंस ने राम मंदिर आंदोलन को हरा दिया है, क्योंकि अयोध्या में उनकी विजय हो गई है। भाई, यह काम तो कभी मुलायम सिंह ने भी नहीं क्लेम किया। क्योंकि मुलायम सिंह का यदि आपको याद हो कि मुलायम सिंह ने राम मंदिर आंदोलन में जब वह बाबरी मस्जिद गिराई गई थी, बाबरी मस्जिद का ढांचा गिराया गया था, उसके बाद सरकार बना ली थी और नारा लगाया था कि मिले मुलायम कांशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम। अब आज जबकि राम मंदिर बन चुका है, जबकि राम मंदिर आंदोलन की एक सुखद परिणति हो चुकी है, उस समय राहुल गांधी गुजरात में खड़े होकर कह रहे हैं कि भाई उन्होंने राम मंदिर आंदोलन को हरा दिया है। राम मंदिर आंदोलन को तो खैर वो तो अपनी विजय पताका फहरा चुका है सदा सर्वदा के लिए, उसको तो आप कुछ कर नहीं सकते। राम मंदिर आंदोलन तो इतिहास में एक सफल आंदोलन के रूप में प्रतिष्ठित हो चुका है। राहुल गांधी अपने दिमाग का इलाज कराओ, एक बात। दूसरी बात, जो ये लगातार भगवान राम के प्रति अपनी घृणा प्रदर्शन कर रहे हैं राहुल गांधी, मुझे लगता है कि अब अहंकार का जो एक जो एक भोंडा प्रदर्शन है वही हो रहा है। कई विवेचकों का मानना है कि उत्तर प्रदेश में, ख़ास तौर से कि उत्तर प्रदेश में आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश में कि आपको यदि वोट मांगना है, वोट लेना है, तो आपकी मूंछ नीचे पूंछ ऊपर, ये फॉर्मूला है। तो कई लोगों का ये मानना है, उत्तर प्रदेश को जो अच्छी तरह से जानते हैं, कि भाई लोगों को मोदी जी में कुछ थोड़ा अहंकार का पुट दिखाई पड़ा, इसलिए जो हमारे जो हामी है उसके कि भाई मांगने वाले की, वोट मांगने वाले की मूछ नीची होनी चाहिए। उन्होंने कहा अच्छा मूछ ऊपर, ठीक है, बताते हैं आप। तो इसी तरह से वो छोटा मोटा जो सारा जो लॉस हुआ वही इन कारणों से हुआ, कोई बात नहीं। लेकिन ये जो राहुल गांधी जो हैं, उनकी भाव भंगिमा, उनके तेवर, उनकी स्टाइल, उनकी पफ्ड अप चेस्ट और उनके बाइसेप्स और हाफ स्लीव शर्ट जो बताते हैं कुछ लाखों की है, ये सब जो वो प्रदर्शन करते घूम रहे हैं, उनको लग रहा है कि उनको इन सब उनकी हरकतों से लोग उनको बेचारा मान लेंगे। यहाँ वोट बेचारे को मिलते हैं, यहाँ वोट जो है वो जो आपको ध्यान है ना, वो सैंडो की तरह अपने शरीर सौष्ठव को प्रदर्शन करने वालों को नहीं मिलते। तो इसलिए ये जो अहंकार का प्रदर्शन कर रहे हैं और ये जो शिवजी की प्रतिमा को दिखाकर और भगवान राम के साथ द्रोह करने का प्रयास कर रहे हैं राहुल गांधी, उसका तो मैं अभी दो दिन पहले भी मैंने कहा था कि भैया तुलसी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में बहुत अच्छी तरह कह दिया था, दोबारा दोहरा देता हूँ कि शंकर प्रिय मम द्रोही शिवद्रोही मम दास, ते नरक रहि कल्प भर घोर नरक महु वास। तो ये नरक और स्वर्ग जो है, मैं तो मानता हूँ कि इसी जीवन में ही होते हैं, इसी दुनिया में ही मिलते हैं। तो अब राहुल गांधी का जो पीक है वो आ गया, ऐसा लग रहा है। और उन्होंने अपनी भगवान राम के साथ तो घृणा प्रदर्शित की ही की, उन्होंने और भी अनेक स्थानों पर भारत के प्रति भी घृणा प्रदर्शित कर दी। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो उनकी घृणा है मोदी के प्रति, वो अब भारत के प्रति घृणा के रूप में प्रदर्शित हो रही है। तो अब पहुंच गए गुजरात, और गुजरात में कहा कि हम गुजरात जीतेंगे। गुजरात कैसे जीतेंगे? गुजरात में तो वो पूरी तरह से सारे गुजराती बिजनेसमैन, गुजराती नेता, उनको सबको जो है लगातार गाली देते आए। अब वो गुजरात जीतेंगे। इतना ओवर कॉन्फिडेंस आ गया। लिख के ले लो। अरे तुम्हारे लिखने की क्या कीमत है राहुल जी और पप्पू, तुमने तो ये भी लिख के दिया था कि हमारी दो सौ पंचानवे सीटें आ रही हैं, लिख के ले लो। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं रहेगा, लिख के ले लो। न किसी ने तुमसे लिख के मांगा, क्योंकि किसी को विश्वास तो है नहीं तुम्हारी लिखाई पढ़ाई पे, तो किसी ने तुमसे लिख के मांगा नहीं कि तुमने किसी को लिख के दिया नहीं। हाँ, ये अनाउंस करते रहे, तुम्हारी एक भी बात सच नहीं हुई, लेकिन उसके बाद भी तुम उछल कूद कर रहे हो। और तुम्हारी जो घृणा जो परिवर्तित हो चुकी है, मोदी घृणा अब भारत घृणा में, वो तुम्हारे जितने भी चंपू हैं वो दिखा रहे हैं। जैसा कि उन्होंने मुंबई की मरीन ड्राइव पे जो 10 लाख लोग इकट्ठे हुए भारत की टीम को स्वागत करने के लिए, उस समय भी तुम्हारे चंपुओं ने दिखाई। और अब शशि थरूर ने दिखा दी कि देखिए, भारत ने अपनी एक बी टीम भेजी जिम्बाब्वे में खेलने के लिए। उसमें बहुत सारे डेब्यूटेंट थे, नए खिलाड़ी थे, या फिर जो लोग जो थे, जो भारत की टीम में नहीं खेल पाए थे, केवल वही थे वहाँ पे। वो टीम आज जिम्बाब्वे से हार गई। तो भाई शशि थरूर जी ने ज्ञान देना यह शुरू कर दिया कि भाई ये है बीसीसीआई का अहंकार टूटा। अहंकार तो तुम लोगों का सर चढ़ के बोल रहा है, तुम्हारी घृणा, तुम्हारी भारत के प्रति वितृष्णा जो है वो साफ दिखाई पड़ रही है कि तुम अपनी अपनी सत्ता के लिए भारत को भी तुम लोग बेच सकते हो, भारत के ऊपर भी तुम व्यंग कर सकते हो, भारत को हंस सकते हो, भारत के टुकड़े टुकड़े कर सकते हो। यही तुम्हारे पूर्वजों ने किया था। ये तो बात इतनी निश्चित हो गई। लेकिन अब इसका पुशबैक भी आ रहा है दूसरी तरफ से। पता है आज आज Nupur Sharma मैदान में उतर गई और Nupur Sharma ने मैदान में उतर के यह कह दिया है कि ये जो हिंदुओं को हिंसक बताने वाली जो बात कही है राहुल गांधी ने, इसका उत्तर दिया जाएगा। अब मैं तो पहले भी बहुत कह रहा था कि भाई Nupur Sharma को रायबरेली से उतार दो। Nupur Sharma यदि रायबरेली में उतर गई होती, उत्तर प्रदेश का पूरा चुनाव सिनारियो बदल जाता। लेकिन नहीं, कोई नई बात तो करी नहीं ना इस बार। सही बात तो यही है, बार बार यही बात आ रही है कि कोई नया नैरेटिव ही नहीं दिया, कोई नया काम ही नहीं किया। वही एक प्रकार से दब्बूपना, वही एक प्रकार से कि अरे कोई रुष्ट ना हो जाए, अरे हमारा नाम बदनाम ना हो जाए, अरे हम पॉलिटिकली करेक्ट रहें, अरे कहीं कोई हमारे नाम के आगे कोई बट्टा ना लग जाए, इस तरह से जो कार्य कर रहे थे। तो इसीलिए जो है उत्तर प्रदेश में हार का सामना करना पड़ा। अब इसके साथ साथ और भी स्वांग रचे जा रहे हैं। पता चला कि राहुल गांधी जो है वो पहुंच गए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर लोको पायलट्स के साथ। लोको पायलट्स के साथ फोटो शूट हो गया। हाँ, आठ कैमरा थे, डायरेक्टर था, सब कुछ था। मोदी को क्रिटिसाइज़ करते रहेंगे कि अरे देखो जो है मोदी जो है वो बड़ा कैमरा प्रेमी है। लेकिन राहुल गांधी क्या कह रहे हैं, इसकी बात अब होने लगी है। क्या है कि राहुल गांधी को अभी तक लोग पप्पू मानते थे, लेकिन अब मान गए हैं कि भाई ये पप्पू जो है ये काफ़ी दुष्ट भी हो चुका है और इसने जो इसके मेंटर्स हैं उन्होंने इसकी दुष्टता में चार चांद लगा दिए हैं। तो अब इसको लोगों ने ध्यान देना आरंभ कर दिया है और लोगों ने इसकी ऐसी तैसी सोशल मीडिया पर करनी शुरू कर दी है। लोको पायलट सारे के सारे फर्जी निकले, फर्जी निकले, क्योंकि उनमें से एक भी उस समय वहाँ पे रनिंग लॉबी में नहीं था।
अब ये सब करके राहुल गांधी क्या दिखाना चाहते हैं? देखो भैया, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। तुमने एक झूठ बोला कि बीजेपी आरक्षण हटाएगी, वो झूठ जो है वो कुछ लोगों में, कोई दो चार परसेंट लोगों में कुछ दिनों के लिए चल गया। हालांकि इससे कोई बहुत अधिक नुकसान नहीं हुआ है। एनडीए को केवल 0.2 परसेंट वोट कम मिले हैं पिछली बार से, हाँ, लेकिन चूँकि कुछ स्थानों पर कुछ कंसोलिडेशन हो गया या उत्तर प्रदेश इत्यादि में थोड़ा लॉस हो गया, उसके कारण जो है तुमको एक निन्यानवे के फेर में लोगों ने अटका के छोड़ दिया है। अब उस निन्यानवे के फेर को तुम सोचो कि तुमने सेंचुरी बना ली है, तो नहीं भैया, निन्यानवे और सेंचुरी में बहुत अंतर होता है। और तुमको बनानी थी कम से कम ट्रिपल सेंचुरी, दो सौ बहत्तर चाहिए ना। तो चलो तुम्हारे अलायंस ने दो सौ चौंतीस ही तो पाए, तुमसे ज़्यादा तो बीजेपी की अकेले सीटें हैं। तो तुम क्या उछल कूद मचाते घूम रहे हो भाई? 18 परसेंट सीटें तुमको मिली, 18.2 परसेंट। अभी इंग्लैंड में, यूके में इलेक्शन हुए, ब्रिटेन में, वहाँ पर जो रूलिंग पार्टी थी उसके लीडर को, ऋषि सुनक को 18.3 परसेंट सीटें मिली। उन्होंने कहा हम हार गए और उन्होंने इस्तीफा दे दिया, हार स्वीकार करते हुए। तुमको निन्यानवे मिली, अट्ठारह दशमलव दो प्रतिशत, और तुम चारों तरफ दुंदुभी पीटते घूम रहे हो कि तुम जीत गए। इंग्लैंड में तो एक बार हारने के बाद फिर कोई आगे चल नहीं सकता, उसको अपनी पार्टी से, पार्टी के प्रेसिडेंट पद से भी रिजाइन करना पड़ता है। लेकिन तुम जो हो वो उछले उछले फूले फूले घूम रहे हो, ये नहीं चलने वाला है। तुमने भगवान राम के साथ द्रोह किया है, तुम राष्ट्र के साथ में द्रोह करने के लिए अपने लोगों को उकसा रहे हो। राहुल गांधी, ये जो गुब्बारा जिसमें हवा भरी है इस 2024 लोकसभा इलेक्शन से, यह गुब्बारा पंक्चर होने में देर नहीं लगेगी, जैसा कि Nupur Sharma ने तुमको वार्न भी कर दिया है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।